पूरे स्वर्द्नों को गाले दो भूरा बाद सापकरो के बात करता है लेकिन उसमें से कुछ निंदे लोगो ला करके और अपनी राजी ते उठी सेकता आज भी वही शिती थी लेकिन उस शिती में अबे नए जमाने के लोग हैं वो थोरा अपनी बात को रखते हैं सुधाकर इसका क्या हल हुआ जिए आर जेडी किसी बैक्ति का समर्थन नहीं करती है आर जेदी देखती है कि हम वोट का लाफ कहां से होना है और जहां वोट का लाफ होना है किसी की बली चरा जेती हैं चाहा हो कोई भी हो नितिश जी तो दिमागी रूप से बीमार हो चुके हैं तो जिस तरह से आर जेडी के लोगों के द्वारा कहा जाता है उस पर उचल रहे हैं और नितिश जी किसी भी तरह से यह ना परकरने ना चाह रहे हैं लालू जी के साथ मिल करके कि भोट को कैसे गुलबंद किया जाए हमारे साथ बाचीत करने के लिए बीजेपी के विधायक र करता सकता है लेकिन इतना जूब कर सकता हूं कि आर जेडी तो पहले से कुछ लोगों को टार्गेटेट करके उनके साथ में रह करके और से समाज के भोट को एकतित करने का काम किया जाता है जिस ता से पहले हमारे कर भुबंस वावू थे जगता वावू थे पूरे करती में अब नए जमाने के लोग हैं वो थोड़ा अपनी बात को रखते हैं सुधाकरज ने क्या गलत किया था क्या गलत बात कि थी पता अधिकारियों के भरस्टाचार के उपर ही तो उन्हें आवाज उठाया था और देखे सुधाकरज का क्या हाल हुआ अनंद मोहन जी जर निकलने के लिए कहां जहां नहीं जाना चाहिए था लेकिन जेर से निकलने के बाद में सही कहा था और मेरे ऊपर कोई यह अह्सान जाता ना चाहे और मैं दब करके हैं तो संभव नहीं है और मुझे आपने पीज़पूत नेतां को target किया जारा हैotर राजपूत नेतां को टार्गे मोरालेटी होगी वैसे लोग तो स्वर्न समाज के आरजडी के पास नहीं जा पाएंगे अटकलों का बाजार गरम है कहा जा रहा है कि आनंद मोह जेडी हो या बीजेपी में जा सकते हैं तो आपका कहें मैं अभी आनंद मोह जी के वारे में कुछ नहीं बता पाऊंगा इसलिए उनसे मेरी मुलाकात नहीं है बात नहीं है जेल से निकले हैं उसके बाद से तो हर जगह पे वो लालू चलिशा नितिश चलिशा ही गाया कर रहे थे अब पता नहीं इधर क्या हुई है कुछ बात देखिए और जेटी किसी ब्यक्ति का समर्थर नहीं करती है और जडी देखती कि हम वोट का लाइभ कहां से होना और जहां वोट का लाव होना यह वह किसी की बली चरा देती है ज्या कोई भी हुऊ लास्ट मोमिन पर आने खाल रहम इसाथ क्या हुए एक मजबूत अस्थम् इसलिए आर्जेटी को सिर्फ और सिर्फ वोट से मतलब है उनके पास ना तो इमोशन है ना सेंटिमेंट है सिर्फ वोट के लिए कोई भी काम करते हैं जो ये नेता है इनका स्वागत क्या बीजेपी में किया जाएगा आना चाहें तो देखिए असिर्फ नेतृत का मामला है ना हम ना मैं उस जगह पे हूँ मेरी अपनी राय है कि अगर सभूक सिच को सुधार करके अगर यहां आते हैं तो पार्टी किस रूप में लेती है क्योंकि पार्टी अभी एक अलग लाइन पकड़ी हुई है जिसमें आप जानते हैं आनन्द मौंजी किस केस में जेल के अंदर थे पार्टी ने उलाइन पकड़ी कि किसी भी तरह से एक दलीत के साथ में नया हुआ वो मारे गए तो उस पर पार्टी का क्या रायल होगा मैं समझता हूं कि राष्टी एध्धक जी जैसे लो नहीं से प मुझभापूर बिल्कुल और मुझभापूर अगोसी तरा जानी है उत्तर बिहार की और मुझभापूर से ही कम से कम दस जिले का पुरा यह सुरूख होता है तो मुझभापूर से आगाज है पाटी का और अमित साजी आ रहा है तैयारी पुरी है और आप देखें यहां प यह सब के सब कहां चले जाएंगे अब देख लीजिएगा 2024 के महीं में नहीं शिक्षक नियम वली आई है उसका परूप तयार किया गया है नियोजी शिक्षकों के लिए उसमें कहा गया है कि परिक्षा देंगे तभी उन्हें राजिकर्मी का दर्जाम मिलेगा जिसको लेकर काफी नाराजगी देखने को मिल रही है बार बार परिक्षा लें अब अंतिम समय हैं अंतिम समय परिक्षा दे शानी जी के पास बचा हुआ कि अब नितिशी तो दिमागी रूप से भीमार को चुके हैं तो जिस तरह से आर्जेटी के लोगों के दौरां कहा जाता है उस प फिर उसमें लगा दिये कि किसी तरह एक्जाम लिया जाए यह तो समझ में नहीं आता कि वो लोग आप क्या समझते हैं दोजार चौबिस का चुनाओं के कारण ही ने चाहती है जनगना की बात चली है फिर से एक बार बिहार को और बिहार के बहाने पूरे हिंदुस्तान को होनी चाहिए थी और मैं तो उल्टा कहता हूं कि कैसे लोग हैं आप देखिए अल्फ संक्या किसको कहा जाता है आज के डेट में अल्फ संक्या कुसको कहते हैं जिसकी संक्या कम हो तो आज 18-20 परसेंट वाले को अरक्षन मिले और जो एक परसेंट से भी कम वाले हो अरक्ष में तो मैं तो कहना चाहूंगा कि जो जातियां बिलूप्त होती जा रहे हैं इंदुस्तान के अंदर विहार के अंदर से मानीज नितुश कुमार जी वैसे जातियों को आरक्षन देने का काम कि जिये जिनका परसेंटेज 1-2 से कम है ना कि आप 15-20 परसेंट वाले को कि यह सिर्फ एक समीकरण के वोट को जदा दिखाया गया और किसी भी तरह से ज्यादा हो भी तो भी इसको सारवजनिक नहीं करना चाहिए था ये कहीं कहीं सारवजनिक करने से आप सी मत्विध बढ़ेंगे और आप सी अमत्विध बने से बिहार में ग्रिज उधकी सम्हाव करना हो सकती आपने सुना कि क्या कुछ का है बीजेपे विधायक है राजु सिंग इन्होंने साफ साफ कहा कि बिहार में युद्ध होने की स्थिति है जाती है जनगर्णा कि जिस तरीके से आंकड़े आए हैं इस आंकड़ों को जारी नहीं करना चाहिए था आर्थिक जो आंक करती है और उनकी पार्टी सिर्फ वोट पर निर्भार करती है जहां से उनको वोट मिलेगा उसी से लाब कमाने चाहती है तो